हमारे नेक्स गेस्ट है समीर नाम दिखाया है जी अवाज आ रही है जी अवाज आ रही है जी असलाम अलेकूम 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 रहमतुला बरकातुफ जी पॉलिगमी का टॉपिक है हमारा आज का एक से जादा शादी जो इसलाम में अजाज़त है वो टॉपिक है जी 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 मैंने बहन के अर्गिमेंट सुने कुछ आपके बाद शीत सुनी जी देखे मैं यह समझता हूँ अपने परस्तल तोर पर के हर एक इंसान का जो है न वो सोचना और उसकी सोच उसका नजरिया जो है उसके इंदर एक तलाफात हो सकते हैं लेकिन डिसकुशन होना चाह है या तो इनसान कुछ सीख ले या तो कुछ सिखा ले क्या करते हैं जी जी समीर रहे जहां तक पालगेमिकी तालुक से मेरे ख्यालात हैं और बींग एक्स मुसलिम डेफिनेटली वो ख्यालात तो नहीं होंगे जो इसलाम के हैं उसे मुतफरी की होंगे लेकिन मैं यह समझ हैं असल में वो इसलिए नहीं होंगे क्योंकि आप ऐसा क्यों बूल रहें कि एक्स मुसलिम हो तो डेफिनेटली वो ख्यालात नहीं होंगे तो यह इस वज़े से नहीं होंगे क्योंकि आप एक्स मुसलिम हो तो डेफिनेटली वो ख्यालात नहीं होंगे तो यह इस वज़े मेरे ख्यालाइत इसलिए वो नहीं होंगे तो मैं बोड़ा हूँ सिर्फ इस वजे से कोई ख्याल नहीं होना जी कि मैक्स मुस्लीम हो तो इसलाम में जो भी है मैं उसकी मखालफ़त करूँगा मैं ये बोल रहा हूँ कंटिनीव करिए आप मेरे ख्यालाइत इसलिए वो नहीं होंगे ये कि हम एक समस्वलिम जो है न वो ये समझते हैं मौरलिटी के वैसेश्स पर इसलाम जो है वो बाकी आम इनसानी मौरलिटी और जो यूमरिटी के वैसेश्स होते हैं उनके खिलाफ है और एक सुनिम होने के तालग से मैं ये समझता हूँ कि डेफिनिटली मेरे ख्यालाद अगर मैं एक इनसानित को फालो परता हूँ या मॉरलिटीज को मैं इसको एक स्पेशल दर्जे पर रख रहा हूँ तो डेफिनिटली मेरे ख्यालाद जो है वो इसलाम से मुक्तलिफी होगे इसलिए मैंने ये बात बोली थी एन्यवे मैं अपने पॉइंट के उपर आता हूँ मैं परस्नल तोर पर अपने ये समझता हूँ कि एक स्थाइद शादी करना जो है वो औरत के हुकूप के खिलाफ है अगर आज इस पर वजाहत चाहिए तो मैं कर दूँगा जी एक से ज़्यादा शादी की बात आप बता रहे हैं औरतों के हुकूप के खिलाफ है जी ओके बताईए वो इस विए से खिलाफ हैं क्योंकि अभी मने हज़रत की बात सुनी इस रफ़ाद साब की वो ये कह रहे थे कि अगर ये उस नुएत के अत्बार से है एक सिजाद शादी जब कि आप उसकी इस्तिजाद रखते हो इमत रखते हो कि एक सिजाद बीवे को आप रख सकें उनका खर्श उठा सकें उनकी जरूरियात को पुरा कर सकें लेकिन आम तोर पर बात ये है कि एक वोमन की जरूरियात हैं उनको पूरा कर देने भर से जो है वो पूरा कर देना भर काफी नहीं है ये आम तोर पर आप साइंस की काफी होती है अगर आप इस इदाद रखते हैं और आप इस लाइट भी हैं कि आप एक से जायद बीवी कर लें तो उस कंडिशन में अगर आपकी बीवी जो है आपकी उंखालफत नहीं कर सकती इस इत्वार से कि आप उनका खर्च उठा लेंगा उनकी जबियात पूरी करेंगे फि लेकिन ये हमारा जो इसलाम है इसके अंदर अकीदे का मामला है तो अल्ला के हुकम के खिलाग कोई भी हमारी मुस्लिम बहन जो है वो जाना नहीं चाहती इसलिए वो खामोशी अप्तियार करती है वरना जाहिरी बात है कि एक वोमन को एक मजिला को गतन ये पसंद नहीं जो सेपरेटेड औरते हैं चार करोर पैंसट लाक और ये चीज में आप आगे दिखोंगे तो बिन भी हाई लड़कियां तीस साल से उपर जो तीस साल से उपर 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 हो गई शादिया नहीं हुई 56 लाक है तो ये फिगर कुल मिलाकर 5 करो 21 लाक जो 2011 के संसस में था इस वज़े से आदमी को नहीं करना चाहर हूं हाँ वो ये कह रहे हैं ज़ी नहीं मैं उनसे पूछ रहा हूं मैं सही समझाओ ना मैं आपसे माजरत करते हुए गुदारिश करना चाहता हूँ कि मेरा बात करने का तरीका कुछ इस तरीके का है कि मैं एक टाइम पे एक ही आर्गुमेंट लेता हूँ और एक का ही जवाब देता हूँ तो आप हजरात आपस में टैख कर लें कि मुझसे गुफतगू कोन करने वाला है मैं गुफतगू कर ले तो ठीके जव्याद साब से मेरी गुजारिश है कि वो पीपिटी हिटा ले मैं ये पूछ रहा हूँ कि आप ये बोल रहे हैं कि क्योंके औरत को पसंद नहीं आएगा इस वज़े से पहली बीवी को पसंद नहीं आता इस वज़े से दूसरा नहीं करना चाहिए ना बात यहां पसंद आने की नहीं है पसंद आना ना आना वो एक अलब चीज है जाहिरी तोब पर एक एमान वाली खात्यों को वो हर एक चीज पसंद आएगी जो इसको इसका इंकार करेगी तो इसलाम के दारे से बाहर हो जाएगी बात यहां पर घरा गुजरने की है जुआ है कि उसके दिल पर घरा गुजरेगी और इसको तकलीफ होगी अगर ओपने शोगो किसी और किसाथ share करती है यह निक पसंद वाली बाज़क जो आप बोले थे वो नहीं गिरा गुजरने वाली बात है ना कि गिरा गुजर रहे हैं मैंने पसंद वाली बात कतन की ही नहीं है मैंने यह कहा है तो इसको तकलीफ होगी कि उसके अंदर इंसेक्यरोटी और जाली सी कंपेर टुमेंट ज्यादा होती है ठीक है अगर कोई और खुद ही करा दे तब तो आप इजाज़त देते हैं ना गिरा नहीं गुजर रहे हो खुद ही करा रही है तब तो कोई प्राब्लम नहीं है ना इसके जवाब में थोड़ा सा एक पॉइंट रपकर आपको जवाब दूट चलेगा आपको अब को आप आपको आसलन दूसरी शादी से प्राइब नहीं ना गुजरे तो कोई को कि कर सकते हैं ना दूसरी शादी बेशुख बेश्ख मैं इस में और थोड़ी सी वदाहत करते हूं यह पता देता हूं कि हमारे हिंदुस्तान के अंदर प्रस्टनल लौ नाम की भी चीज होती है जो कि हर एक जो है मजब और धरम के हिसाब से अलग लग बराएं होते हैं जैसे कि मुस्लिम प्रस्टनल लौ अलग है और हिंदू मेरी जब्ट यह कहता है को समझ में आ रहा है कि आप दूसरी तरह किये। पसंद वाली बात आपके सवाल क्रेंगे आप उसी पसंद पर आपसे सवाल किया, आपने का पसंद नी, गिरावाली बात है, तो मैंने गिरावाले उस पर आपसे सवाल किया, तो अब आप दुसरी तरफ जा रहे हैं, एक बात क्लियर करके आगे बढ़ते हैं, उस पे भी बात करेंगे, जो आप बात कर रहे हैं, अभी तो म जी समीर भाइब नहीं हमुदा करते हैंना कोई समझ में तो आए मैं तो अपको समझनी कोशिश कर रहा travailler प्स आपसे सवाली कर रहा उए आपके मैंने कहा कि घुरा गुजरता है इसले नहीं करना चैक Спर्चकते इस lá जिसका इसले प्राब्ल्म है यह गिरा गुजरता है इसलिए पुराबलम है ना जी समीर भाई अभी बताइए जी आपकी बात मुकम्मल होगी मैं जवाब दू जी बोलिए मैं आपसे एक है जाया था कि मेरा जवाब मुकम्मल हो जायगा उवकर जे ना आपके फूञते बात हैं की लिग्म मेरा जवाब नहीं आया लेकिन मुझा मुकमल तो पड़ने लिए जया आपके अंदर एहम मुली नहीं है सुन रहा है बेटर हैं बोलिए तो मैं यह कह रहा था आप से कि हमारे हिंदुस्तान के परसनल लाग को जो कानून है उसके अंदर एक मुस्लिम जो है वो एक बीवी के होते हुए भी दूसरी तीसरी और चोटी शादी कर सकता है इसकी इजादत कानूनी रूप से मुझूद है लेकिन लेकिन साथ ही साथ यह भी कानून है कि अगर वो पहली बीवी की इजाज़त हो और उसको कोई तकलीफ ना हो और उसको कोई तकलीफ ना हो और वो खुद ऐसा चाती हो तो एक हिंदू आदमी भी एक सनातनी भी दूसरी शादी कर सकता है तो लिहाजा मैं इस बात में श्काल नहीं कर सकता कि अगर पहली बेवे को तक्लीफ ना हो और उसको परिशानी ना हो तो दूसरी शादी करना ना जायज़ा मैं यह कह नहीं सकता क्योंकि यह मेरे देश के कॉंस्टिटिशन के खलाव है अगर अगर आगर नहीं मुझे जवाब नहीं नहीं मुझे जवाब नहीं पैरत के नहीं में खिसकी के रहे हैं अब आपको सुना मुझे सुनिये अब गलत करूंगा तो आप अपने जवाब में मुझको बोलने देंगे ठीक है बोले हैं आपने पहले कहा पसंद वाली बात मैंने उस पर ये सवाल किया कि भई अगर पसंद हो तो दूसरा कर सकते हैं आपने का नहीं मैं पसंद की बात नहीं कर रहा हैं गिरा की बात कर रहा हैं मैंने गिरा पे का ठीक है अगर गिरा न गुजरे तो कर सकते हैं फिर आप चले गए personal law पर, चलिए मैं personal law के इसाप से बोलता हूँ, अगर personal law ही आपके नजदी एक ground है जिसकी बुन्याद पर इजाज़त होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, तो ठीक है ना फिर, muslim बसनला में muslimान को इजाज़त है, तो वो कर ले, hindu को इजाज़त है, तो वो नही नहीं करें, तब तो कोई मसला ही नहीं रहे गया, personal law के इसाप से बुलने तो भी कोई मसला नहीं रहे गया, मेने जो personal law का example दिया है, वो मैंने आपकी बात को और जो है ना, जो जो है न, जो बिकार्ट हो रहा है, आप जो भी बूल रहे न, लोग पीछे से जब ये discussion हो जाएगा ना, तो लोग पीछे ला करके तो आइगा आगा है, जी जी जी, मैं ऐसा करता हूँ, मैं ऐसा करता हू ताके जो भी हो वो दोनों इसमें बात कर सकने हैं जी टू-टू मिनिट्स का करते आएंगे जी बताई अनलेस कोई ना यूज करे तो कैंसल होगा वो टाइम ठीक है दुबारा से स्टार्ट की जब आपने ये कहा है कि अगर एक महिला को तकलीफ ना हो तो क्या वो दूसरी शादी कर सकता है तो मैंने उस बात को मेरा जवाब ये था कि हाँ बिल्कुल कर सकता है उस पे हमें कोई अतराज करने का हक नहीं अगर पहली बीवी को कोई तकलीफ नहीं है तो इवन दो एक अगर महिला को तकलीफ होगी तो डेफिनेटली उसका जो पती है उसका जो हस्बेंड है खाविन है वो दूसरी शादी नहीं करना चाहिए ये हमारी युमेनिलिटिस्टिक मॉलिलिटी है क्योंकि उससे उसको शादी करना और एक से ज़्यादा बीवी रखना ये सही नहीं है मेरा एक मिलट इनको देदें जैट साब तो मैं तो यही मैं भी यही बोल रहा हूं आपको कि आपने ये कहा कि अगर औरत इजाज़त दे दे या औरत को पसंद हो या औरत खुद ही शादी गरा दे तो यहीं आपको बुन्यादी दोर पर एक से ज़्यादा शादियों से कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको स्रीफ प्रॉब्लम इस बात से है कि औरत को गिरा ना गुजरे तो यानि अगर औरत को गिरा नहीं गुजर रहा है तो आप एक से ज़्यादा शादियों को बुरा नहीं समझते हैं अगर औरत को गिरा नहीं गुजर रहा है तो आप एक से ज़्यादा शादियों को बुरा नहीं समझते हैं जाब दे दिए सवाल का जवाब देने के लिए जी बिल्कुल ऐसा ही है आप मुझे से रिपीटेशन मांग रहे हैं अभी मेरे जवाब की तो मैं फिर से आपकी तसलिक लिए रिपीटेशन दे देता हूं मेरे नज़्दीद मेरा अपना सोच ये है कि अगर एक महिला को पहली बीवी को अपने खाविन की दूसरी बीवी से कोई मसला नहीं है कोई एतराज नहीं है और वो इस पर मुत्टफिक है कि उसका उसका शोहर जो है वो दूसरी शादी कर ले तो फिर मैं नहीं समझता कि बहारवाले किसी इंसान को उसके अंदर इंटर्फेर करने की जरूरत है या उसको कोई हत बनता है कि वो उसे ये सवाल करे कि तुमने दूसरी शादी क्यों कर की लेकिन अगर उसकी पहली बीवी को मसला नहीं है उसी सुनत में. एक बात बताईए, यानि गिरा गुजरना जो है न वह एक ऐसा ग्राउंड है, जिसकी वन्याद पर हम किसी चीज़ को सही या गलत कह सकते हैं. मान लिजी कि मेरा एक बेटा है, और उसकी अमर हो गई है पांट-दस साल की. अब मैं एक और बेटा पैदा करना चाहते हूँ, पर मेरे बेटे को गिरा गुजरता है कि मैं एक बेटा और ना पैदा करूं, वो चाहते हैं कि मैं एक लोगता रहूँ. तो आपके हिसाब से क्या होना चाहिए क्या इस वज़े से क्योंकि मेरे बेटे को गिरा गुजर रहा है मेरा एक और बेटा पैदा करना या एक और बेबी करना तो इस वज़े से मुझ पर हराम होना चाहिए कि मैं एक और बेटा नहीं पैदा कर सकता हूँ सवाल आपने बड़ अच्छा किया है मैं इसका आपको जवाब देते हुए एकी बात कहना चाहूंगा मेरे नजदीक आपका जो एक्जामपल था वो इल्लोजिकल था वो इस वज़े से लोजिकल था क्योंकि आपका अगर एक बेटा अल्रेडी मुझूद है और आप दूसरा बेटा कर लेंगे तो इससे उसको जो है ना mentally तOR पर और physical तो पर कोई तकलीफ नहीं पहुँछेगी पहले वाले बेटे को लेकिन जो और emotional तो तोर भी नहीं पहुँचेगी बस अगर वो यह चाहता है कि मैं और रहू तो उसके कोई जाहिज वजुहात को नहीं चाहिए और तो हग सिर्फ उसी का है, क्योंकि बच्चों की सूरत में जो हग सिर्फ एक बच्चे का नहीं होता, सारे बच्चों का होता, लेकिन महिला की सूरत में एक हस्बेंड के साथ रहने का हग सिर्फ एक महिला का ही होता है, तो इसलिए आपका ये जो एक्जामपल है, वो उसके लाट आएए, कि क्या इस्लाम में अगर मुझे मेरी बीवी ने इजाजत फ्राहम नहीं की, तो क्या मैं दूसरी शादी कर सकता हूं या नहीं कर सकता मेरी बीवी की इजाजत के बगएर। अभी तो वो इजाज़त के बगार शादी कर सकता हूं कि नहीं कर सकता हूं उस पर बाद में बात आएगी भाई आपने ही एक ग्राउंड दिया था मुझको एक बुनियाद दी थी एक क्राइटेरिया दिया था और उसी क्राइटेरिया पर मैंने सवाल किया बच्चे को गिरा गुजरना चाहिए कि नहीं गुजरना चाहिए वो अपनी जगापर बच्चे को गिरा गुजर रहा है बच्चा है 20 साल का मान लीजे एक बेटा मेरा हो गया 20 साल का अभी मुझे एक बेबी करना है और उसको भारी पढ़ रहा है उसको गिरा गुजर रहा है और तो क्या उसके यानि आप अपना जो जो आपकी बुनियाद है ना क्राइटेरिया जिसकी बुनियाद पर आप सही बोल रहे हैं या गलत बोल रहे हैं वो क्राइटेरिया डिफाइन कर दी जिसलिए मैं चाहता हूँ अभी पहले आपने पसंद वाली बात कही उससे भी फिर गए फिर आपने मैयार वाली गिरावाली बात कही उससे भी आफिर गए फिर आपने वो परसनल लावाली बात कही उससे भी आफिर गए अभी मैं आप ही के दिये हुए ग्राउंड पर समझना चाहरा हूँ कि आप किस दुनियार पर किसी चीज़ को सही या गलत कहते हैं गिराँ वाली बात आप ही ने कही थी कि लड़की औरत को गिराँ गुजरता है उसी पर मैंने पूशा कि भई लड़के को गिराँ गुजर रहे गिराँ गुजरना सही गलत है वो अभी दूसरी पहस है लड़के को गिरा गुजर रहा है एक और बेबी करना उसको तकलीफ होगी तो क्या उसके गिरा गुजरनी की वज़े से मैं एक बेबी और पैदा नहीं कर सकता गिरा गुजर रहा है उसको सही गुजर रहा है गलत गुजर रहा है अब या फिर आप ये बोल देंगी गिरा पॉब बीदिर को हो关़ में किındaिए हैं कि मैंने पहले जो है मल biri की बात की फिर में इन कि वार्वव की ऑफिर में की ऑफिर फेति की बात की और ने सबसे हट गया अब ही एस स्ट्रीम इस टुछने के आप दुबारा से टाइम स्टार्ट कर रहा है, मैं यूट करना हूँ, करिए, स्टार्ट कर दिए, एक मुझ टाइम रोग दीजिए, मैं गुजारिश करना चाहूँगा, सुर्फरास साब अगर आप टाइम से बात कर रहे हैं, तो फिर टाइम का आप खया लगें, भरेगी आ आप बात कर रहे हैं, उस पर बात करी हैं, उनका टाइम जब खतम हुजा है तब आप बोले, ने फिर भी होल्ड करें शेक, आप मेरे मेरे पर खैसला सुनाया है, अग्रीड अग्रीड, मैं भी आपके साथ बोल रहा हूँ, आप कंटिन्यू करिए, स्टार्ट करें, आपका ससी शोहर का शादी करना, उसकी मरदी के बगर, वो सही नहीं है, और जहाँ तक आपने मर्जी की बात कीते तो वहां प्तफिक हुआ है कि अगर पहली बीवी को कोईपसला है, उसको कोई तक्लीफ नहीं है, तो दूसरी शादी करने में क enfrent missile कोई परशानी, कोई मिश्किलन न नहीं है मैं इस पर आपके साथ हूँ तो यहां पर जब हम दोनों एकी स्टेंट पर खड़े हो गए हैं आकर के और अब मसला हमारा यह है कि उसकी जो बीवी है जिसका सिर्फ अकेला हक है बच्चों का कभी अकेला हक नहीं होता एक वाले दिन जो है एक सजायद बच्चे पैदा मत करना कि मैं नहीं चाहता कि मेरा कोई भाई और बेहन पैदा हूँ लेकिन मैं ऐसे आपको हजारों बता सकता हूँ एक्जमपल जहां बीवी ओको जो है तकरीफ हुई है दूसरी बीवी कर लेने से और लोगों की जो है शादिया तक भी तूट गई है दूसरी बीवी की इजादत के साथ कोई मसला नहीं है और बीवी की इजादत का बगर मसला है तो अब यहाँ पर आगे की बात जो होगी वो यह होगी कि अब आपको यह साबित करना है मुझे क्या इसलाम में रहते हुए एक being a Muslim क्या मेरे लिए औरत की इजादत जरूरी है दूसरा निका करने के लिए फर्द है या गयर दरूरी है ताइम अप टाइम आप जी भाई मैं तो सीधी सीधी बात एक सवाल कर रहा हूँ और मुझे अभी तक कि वो सवाल का जवाब नहीं मिला है दोनों में फर्क क्या है मैं इस आपने खुद बताया आपने खुद एक क्राइट लड़के बड़े हो जाते ना तो उनको बुरा लगता है अगर अब बुरा लगता है तो फिर भी तो बात चल रही है ना कि बीवी का हक और क्या ये हक बीवी को पहुँचता है की नहीं पहुँचते की वो एक और बीवी को लाने से मना करे शोहर को उसी पे तो डिबेट चल रही है हमारी उसी पे तो बात हो रही है तो लड़के को गिरा गुजर रहा है दोनों में फर्क क्या है ये बताईए आप म में आपके बात नहीं लगता है कि मैं दूसरे टॉपिक पर चला गया हूँ तो मैं कुछ भी नहीं चलाँगा कि शायद हमारा टॉपिक वह ही है स्टाट से उरुसी पर अब तक बात कर रहा है नगवाँ और मैं आपके उपर जोटी प्रहमत नहीं लगाऊँगा कि आप लेकिन जो एक्जम्पल आपने सेट किया है, मैंने उसके लिए बता दिया आपको कि वो एक लोजिकल एक्जम्पल है, वो इसलिए क्योंकि इसकी मिसाले जो है, माशरे में बहुत ही ना के बराबर है, मैंने तो आज तक नहीं सुनी, शायद आपके आगर एक आद में या इस तरीके से जो है, यह हमारी बात्शीत जो है, यह हमारी डिवेट जो है, वो आगे बढ़ सकती है, क्योंकि हम एक जगे पर पहुच चुके हैं, जहां पर मैंने आपके साथ मुत्तविक होते हुए, आपकी राय के साथ मैंने खड़े होते हुए ये कहा है, कि मैं इस बात से आगरी करता हूँ, कि अगर पहली बीवी को मसला नहीं है, तो शादी जायज है, उसमें कोई मसला नहीं है, क्योंकि हमारे लिए आपको ये साबित करना होगा, मैं आपको आगे बढ़ने के लिए डिबेट में कह रहा हूँ, कि आगे बढ़ते में मुझे साबित कीजिए, कि इसलाम में पहली बीवी की इजादत के बगएर आप निकाह नहीं कर सकते, और अगर नहीं कर सकते तो उसका रेफरेंस दीजिए, या मुझे चैलेंज कीजिए, कि आप निकाह कर सकते हैं उसकी मर्दी के बगएर, तो फिर मैं आपको ये उसका रेफरेंस देता हूँ, मैं किसी ओर, अच्छा मैं बीच में थोड़ा टाइम पर ध्यान नहीं दे रहा था, लेकिन अभी फिक्स ही रखेंगे, टू मिनिट्स पैदा करना, मैं उसके घुरा हाँ, इसकी मिञाल में दे दोंगा अभी आपको, लेकिन गुरा गुजर रा है, और हम एंसान है, एक इंसान पर गुरा गुरा गुजर रा है, तो क्यूं हम इजाशत ने, बाप को देख रहा है, इसकी प्रॉपर्टी जो है ना, उसके बाप की वो तक्सीम हो जाएगी जैसे औरत को लगता है ना कि शोहर का खर्चा जो मुझको अब तक मिला था आप शोहर एक दीवी को और खर्चा देगा तो बेटे को लग रहा है एक और बच्चा होगा तो प्रॉपर्टी तक्सीम हो जाएगी अभी देखिए मैं गूगल कर रहा हैं लोग इंडिया में बदाई हो काउन क्या इसमें बीकी पेडिया पर लिखा हुए कि कोई ये फिल्म है आयुशमान को राना और नीना गुपता इस्टारर तो इसका मतलब की लड़कों को भारी पड़ता है अगर एक बच्चा और हो पैता यानि 20-25 साल के लड़का हो ग हैं चलो अबी काम करते हैं में आपने इन मिलें आपको थीन मिल रही है सो अगर बचे की उमर ऑड़को मैं एक मार्टा देना चाहता हूं आप आप इनोंने एक कंडिशन रग दिया है यहाँ पर कि अगर बच्चे की उमर जो है वो 25-30 साल है तो यह बड़े मज़ेकी बात है अगर आपका बेटा 25-30 साल का हो गया है तो उस उमर में पहली बात तो mostly of the people जो है वो बच्चे पैदा नहीं करते हैं more than 99 परसेंट अगर कोई 0.5 परसेंट अगर ऐसे कोई किसा आता भी है तो वो बच्चे जो है अडल्ट हो जाते हैं और उस वक्त जो है उनको मसला हो सकता है किसी भी सूरत में लेकिन मैं यहाँ भी आपको चैलेंज करते हुए य नहीं होती जसमें एक की उमर से आदी हो या बहुत कम हो इसके साथ को सहबत करके बच्चे पैदा करें यह इसलाम में ही पॉसलीड इस चीज़ का भी एकिस चीज़ का गैर मेरे सामने रप दें उसके बाद उस पर जो है सोच बचार किया अगया है जहां तक आप रफरेंस देना है, बॉलिट मुवी का, मुझे यह भी बताएं, कि वो बॉलिट मुवी क्या किसी रियल इंसिडेंट के ऊपर बेस थी, उसके जो रियल करेक्टर हैं, उनके नाम क्या-क्या है, वो भी उसकी भी मुझे वजाहत करें, क्योंकि अभी आपने मुवी का हवाला देते हुए पर आपने स्टेंड लिया है तो अभी आपके जिम्में है कि आप मुझे उसकी वजाहत करें कि क्या वो रियल इंसरेंट के उपर बेश थी तो किस माश्रे और किन लोगों के उपर वो बेश थी ये बताने के बाद ही आगे की बादशीत हो सकती है जेड़ मिनट इनको देदे इनसे डेटा भी ले लें कि नॉन मुसलिम ऐसा नहीं करते है डेटा जरूर ले लें ने इनको रहने दीजे मैं अकेले हूं काफी इंके लिए भाई देखो अब वो जो फिल्म बनी है वो तो किसी उस पर बनी है चलिए मैं नहीं होता ऐसा मैंने ऐसा मान लिया कभी हो गया एक जगह पर ऐसा हो गया है अ待क मामले में ऐसा हुआ आप रास और मामलिये प्रैक्टिकल होना यह तो एक लड़का को बुरा लग रहा है गिना गुई लगवफ होना तो ऐसी सूरत में आप क्या बनतीम्स प्रश्ग करлекते हैं कोई लड़का है जिस पर गिना गुजर रह इमेजिन कर लिया मैंने अब बताइए कि उसको दूसरी उसका बाप जो है वो दूसरा बच्छा पैदा कर सकता है कि नहीं कर सकते हैं अब बैक टू मिनिट्स करते हैं तके जड़ा फास्टर क्रिस्प डिसकॉशन हो तो मैं टू मिनिट्स का भी सब लोग फॉलो कर रही हैं जी टू मिनिट्स स्टाट समीरवाण में मेरा आधा ही मिनिट रखियें मैं तो आप से यह कहना चाहँगा कि अगर आप IMAGINATION करके सवाल कर रहे हैं तो मैं तो यह कहूँगा कि IMAGINATION में जवाब भी तलाश कर लें यहां IMAGINATION के उपर बातचीत करने बचून कि मौश्रे के अंदर जो मसाइल हैं उनके उपर बात करने बचून makes. बोला है इंडिविजल अगर एक आपकेस इस तरह का है तो उसको इंडिविजल लेवल पर सुलजाया जा सकता है आम चीज जो होगी माश्रे में जो आम मसला होगा उसके पर हम डिसकस करेंगे और यहां हमारा मौदू जो है वो पॉलिगमी के उपर है पॉलिगमी के जो है वो पंदरा भीच साल की 25 साल की हो जो की बच्चे को जनम देने के काविल हो जिससे दूसरे वेटे को मसला हो सके यह इसलाम में ही पॉसिबल है और यह इसके एक जो है अगर आप इसको इस तरीके से समझे कि ये इसके साइड इफेक्ट में से एक चीज है जो की पॉलिगमी को आप प्रिजेंट कर रहे हैं इसलाम के तौर पर तो इसकी भी दलील अब आपके उपर है कि आप इसको सही सावित करें अगर इसे नवियत भी आती है तो जूँए भई मेरे सवाल का जवाब नी मिला मैंने पूछा था कि पहले लड़के पर गिरा गुज़र रहा है तो उसको बाफ दूसरी शादी कर सकता है कि नहीं कर सकता है असान सा सवाल है पता नहीं यहाँ वहाँ क्यों भूम रहे इतना यह हालक इनकी सारे सवालों का जवाब है लेकिन मैं छोटा सा सवाल कर रहा हूं और उसका जवाब नहीं दे रहे हैं कि पहले लड़के पर गिरां गुजर रहा है तो उसका बाप दूसरा बीबी कर सकता है कि नहीं कर सकता है है छोटा सा सवाल है और उसका जवाब नहीं मिल लिए और जवाब में पता नहीं कहाँ चीन आपाँ जा रहे हैं मुझे समझ में नहीं आ रहे हैं जवाब के आप इमेजीनेशन और उसकी पर प्राबलम क्रियेट कर रही ही, मैं उसके पर बात करने आप से आए हूँ, आपकी इमेजिनेशन के अदिबार से नहीं, अगर आप कहा दे कि कल को अगर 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 आ गया, तो उस वक्त अल्ला को जो है बशर माना जाएगा, या खालिक माना जाएगा, तो आपकी इमेजिने और अगर वालिक है, तो उसके अदिबार से जो है, वो अपना मुद्दा जो है, कोर्ट में लेकर कर जा सकता है, उसके बाद जो जजज या जो फिर जो बेंच होगी, वो उसके अदिबार पर फैसला देगी, हमारे पास option है कोर्ट में जाने का, हमारे पास कानून है, आपक का करके उसको जो है ना अपने imagination के उपर मुझसे सवाल जवाब कर रहे है जो कि मेरे लिए जरूरी नहीं लाजिम नहीं है जवाब देना लेकिन अगर मेरा खुद का इस्टेंड आप जानना चाहते है personal opinion क्या आपका personal opinion क्या है क्या होना चाहिए उसके इतबार से मैं आपको दे देता हूँ मैं मेरे जाब देता हूँ आप मुझे काई ने कि ठीक है अपना personal opinion बता दे मैं आपको बता दूँगा लेकिन फिर आप उस शर्त ही होगी कि मेरा personal opinion लेने के बाद आप उसमें हुझत नहीं कर सकते क्योंकि मेरा personal opinion आपको आगे बढ़ना होगा हाँ यानि उसके लिए जायज नहीं है कि दूसरा बच्चा बैदा करें हो जायज ना जायज की बात कर रहे हैं कि मैं अपना personal opinion दूँगा मैंने दे दिया अब आप आगे बढ़े तो हम तो जायज ना जायज के बारे में मांगा था आप इतना डर क्यों रहें लेकिन जनाब मैं कर रहा हूं मैं आप से जतनी बात आप कर रहें उनका जवाब दे रहा हूं दूस्टुर और जायज भाग जाता हूं जवाब दीजे ना ज़ए लेकिना जायज की ना जायज ना जायज अफ़से आप चाहिए। पाल पूस करके उनको बड़ा नहीं कर पा रही थी, कोई ओरत ती जिसकी उमर हो गई थी और उसका निकाह नहीं हो रहा था, कोई ओरत को खुला हो गया था, उसको एक पूरा शोहर मिल गया, तो इसने थोड़ा सा गिरा गुजर एसके उपर, लेकिन तो गिरा गुजरने एक परिस नुकसान को बरदाश्ट कर लेना चाहिए जैसा बच्चों के मामले में हम करते हैं कि मेरा बच्चा अगर है उसको गिरा गुजर रहे हैं लेकिन उसके गिरा गुजरने की वज़े से मैं सेकेंड बेबी नहीं करूँगा बलकि उसको समझाऊंगा उसको कन्वेंस करूँगा और उसको बोलूगा कि तुम सबर करो ये मेरा जवाद आपने टाइम नहीं लगाया जैद साब आपने टाइम नहीं लगाया अब होगे है ना फिनिश अब बताइए टाइम लगाला तो आपने लगाऊंगा देखिए हादरत नहीं बहुत अच्छी बात करते हैं वो ये कहा है कि उसको अगर अगरा उजरता है तो उसको सबर करने ना चाहिए कि उसके सबर करने की होदे से एक जो विजो है या जो एक बे-सहारा ओरत है उसको सहारा मिल रहा है जो जिसका तलाक हो गया है या जिसके चौर का इंतकाल हो गया है जो बे-सहारा है गरीब है इस तरह की जो वोमन है उसको सहारा मिल रहा है इसलिए उसको सबर कर लेना चाहिए तो यहाँ पर मेरा ये फर्ज बनता है कि आप मैं हजरत से यह दलील मंगू, आप मुझे बताइए कि इसलाम के अंदर सिर्फ ऐसी ही महिलाओ से दूसरा निका करना जायज है, जिनको तलाग हो गया है, जो बेवा है, या इनी से निका करना दूसरा जायज है, या आम तोर पर किसी एक कम उमर की लड़की से और किसी अच्छे घर की, अच्छे परिवार की खुशाल लड़की से भी मुसल्मान निकाह कर सकता है, प्लीज इसका जवाब देते, यहीं पर आप पर स्टेंड उपता चल जाएगा, जिवाब दूसरा आपका, जी जी बिल्कुत दीजे, देखिए एजायद भाई, जब इनके उस क्राइटरिया पर किसी जीस को जायज या ना जायज बोल सकते हैं, यह इनके जिम्में मेरा सवाल है, क्योंकि आर्ग्यूमेंट यह दूसरी तरफ ले करके जा रहे हैं, बाकी और आदमी जो है ना, अकीकत में शरीयत के दवार से आदमी बेवा, मुतलका, मुक्तलिया, कु यही औरतें उसको दूसरी बीवी बनने के लिए मिल दी हैं, तो प्रैक्टिकली सहारा ऐसा आदमी बन जाता है, बेवा, मुतलका, मुक्तलिया औरगों के लिए, या अगर कुमारी लड़की कोई मिल गया तो मिला ना, फायदा तो हुआ ना, उसको एक शोहर मिल गया, उसक कोड़ी सी मुसीबत है, उसकी मुकाबले में एक कुमारी लड़की को शोहर मिल गया, यह जादा फायदे की बात है, यह कुमारी लड़की को ही मान करके, मैं अपना आर्गूमेंट रख देता हूं, लेकिन अभी आपको जवाब यह देना है, कि गिरां गुजरने की बन्या पर क्या हम किसी चीज को जायज या ना जायज बोल सकते हैं? दलील यह थी, कि यह निका इसलिए जायज है, क्योंकि इससे बे सहारा महिलाओं को, मुतलका को, बेवाओं को सहारा मिलता है, जब मैं इनसे पूछ लिया गया, कि सिर्फ ऐसी लड़कियों से दूसरा निका करना जायज है, तो यह उसका जवाब ना देते हुए, जले भी बनाते हुए नदर आए सिर्फ, यहाँ बर मैं पिर इसने इनसे यही सवाल करता हूँ, और इनकी जो मजीद इनने बाचीत किये, उसके अत्वार से पूछता हूँ, कि अगर चले, यह आप तो जवाब नहीं दे पाए, आगे बढ़ते हुए मैं यह कह रहा हूँ, कि अगर लड़के से शादी क्यों करती, जिसकी पहले से यह एक बीवी है, और अगर वो शादी करके ला रहा है, उसकी बीवी को भी तकलीफ पहुच रही है, तो क्या यह रास्ता नहीं हो सकता था कि यह वो किसी कमारे लड़के से शादी कर लेती, जिसकी अब तक शादी नहीं हु ती वजुवात कुछ भी हो चाहे दहज हो चाहे उनका मेल ना मिल रहा हो या उनके रिश्दारी के ताल लोग खराब हो या कुछ भी हो तीस-थिस-पैति-पैतिस साल की लड़के कमारे घूम रहे हैं क्या आप लोगों को ऐसा मौश्रा तयार नहीं करना चाहिए जहां पर इ एक आदमी जिसकी पहले से एक-एक दोजो भीविया है वो तीसरी शादी कमारी बच्ची से कर रहा है अगर आम उससे मांगेंगे तो मैं दे दूँग आपको इसके देख सामपने कि लोगों ने किये हैं किया किसी चीज़ पर गिरां गुजरनी की वज़े से किसी चीज़ को जायज या ना जायज कहा जा सकता है सिरिफ इस वज़े से कि कुछ लोगों पर गिरा गुजर रहा example बताना होगा इन ताकि हजरत को समझ गाए तो मेरी ज़यत पटल साब से बुली शेख गज़ा मुझे दे त्री मिनट त्री मिनट करते हैं कराउनर ना चलिए चैनले ये कर लिए जी इन्होंने ये कहा है कि क्या किसी को बुरा लगना इस बात की हुज़त हो सकती है कि वो उस काम को ना करे अगरा गुजर रहा है क्योंकि हम लोग ये समझते हैं कि किसी चीज़ को महसूस करना फील करना ही सबसे बड़ी चीज़ होती है दुनिया के अंदर एक लड़की जिसका रेप किया जा रहा है और एक लड़की जिसके साथ सोहबत की जा रही है इन दोनों में कोई अलग special काम नहीं होता काम एक ही होता है लेकिन दोनों में फर्क है अगर कोई बालिग लड़की हिंदुस्तान के खानून के मताबिक अगर example देता हो मैं लड़की और कोई बालिग लड़का अगर आपस में तालुकात कायम करते हैं तो वो तालुकात कायम करने उन दोनों पर कोई सजा नहीं है न कोई मुकदमा है लेकिन अगर कोई आदमी किसी मूवन का रेप करता है इस पर सजा है इसका reason ये है कि जब कोई लड़की अपनी मर्दी से किसी लड़के के साथ इंटिमेट होती है जिस्वानी तालुकात कायम करती है तो उसमें उसको प्लेजर मिलता है उसको खुशी मिलती है क्योंकि उसमें उसकी मर्दी होती है उसकी चाहत होती है लेकिन जब उस लड़की की मर्दी और उ इसी लिए उसको तकलीव गुजरती है और अक्सर रेप विक्तिम लड़किया जो है वो सुसाइट तक कर लेती है इस वज़े से के उनके साथ रेप किया गया उसकी तकलीव को बरदाश करते हुए ये सिर्फ चाहत और सोच का ही फरक है नजरियात का और इसी लिए एक रैपि गुजरती है तो वो काम करना क्यों गलत है और गरा नहीं गुजरती है तो वो काम क्यों किया जा सकता है जी सर्प्रास समय मेरे सवाल आप समझ नहीं पाएं मैं ये बोल रहा हूं कि क्या सिर्फ सिर्फ गिरा गुजरने की वज़े से कि किसी को गिरा गुजर रहा है कोई का सिर्फ इसलिए क्योंकि गिना गुजरता है पहले बीवी को इसलिए दूसरा निका नहीं करना चाहिए तो मैं यह पूछ रहा हूँ आपसे कि क्या सिर्फ गिना गुजरने से कानून बना करके किसी चीज़ को जायज या ना जायज करार दिया जा सकता है सिर्फ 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 मैंने अपना इस्टेंट बहुत किलिली रखा है सिर्फ उसको गरा गुजरने के एत्बार से उस काम को नजाइस करार दिया जाना चाहिए और दिया जाता है हमारे हिंदुस्तान के कानून में उसकी चाहत नहीं होती उसको तकलीफ होती है इसी लिए उसके साथ sexual intimate करने की वज जैसे उसको गरा गुजरा है वो चीज इसी वज़े से लेकिन इसलाम में यही काम को जायज करार दिया जाता है एक वूमन को गरा गुजरने के बाद भी आपको इजाजत है दूसरी शादी करने की मैंने जो आप से सवाल किया था आप ने इसको मुझे आप तक जवाब नह किसी भी खिताब से आप के लिए पहली बीवी की इजाजत जरूरी है दूसरा निकाह करने के लिए अकर वो अगरा अभी तक आप के उपर डियू है इसका आपने मुझे अभी तक जवाब नहीं दिया है मैंने अपना जवाब बहुत किल्डन लिया आपको बता दिया अब म ठीक है अगर सिर्फ गिरां गुजरने की वज़े से किसी चीज को कोई कावनून नहीं लगा जा सकता कोई पाबंदी नहीं कि जा सकती मैं समझना चाहता हूं असल में तो भी समझ रहा हूं कि आपका आप किसी किस बुन्यार पर किसी चीज को जायज या ना जायज गोलते हैं प्ज़े गिना गुज़रता है मुझे सब्फोकेशन होता है मुझे नहीं पसंदें तो क्या घृअनमेटमंच मजबूर कर सकती है कि मुझे तो गिना गुज़र है च्कार मुझे मजबूर कर सकती है सवाल है मेरा जायज वजुहत होनी चाहिए आपकी कोई medical condition होनी चाहिए या आपको कोई ऐसी problem होनी चाहिए जिसकी वज़े से mask पहने से आपको problem है उसके लिए दूसरा कोई रास्ता इजाद किया जाएगा या आप जो है बाहर जाने से बचेंगे आप अंदर से इतने नहीं टूड़ जाएंगे कि आप सुसाइट तक कमिट कर ले जैसा कि माश्रा में होता आया है तो आप मुझे अगर कोई दलील दे रहे हैं तो कम से कम उस मुकाबले की दलील दे जिस मौज़ुके पर आप बात कर रहे हैं यह दलील नहीं होती जो आप अच्छे से समझ नहीं पाए तो आप यह वीडियो रिवाइंड करके दुबार सुन ले एक बात को दो बार बोलना मेरी यादत नहीं मास्क पहनने से गिरां गुजरता है तो मेरे लिए तो फिर जायद होना चाहिए कि मैं बगएर मास्क पहने निकले तो अब इन्हों Séal कंडीशन की बात लगा दी यानि सिर्फ गिरां गुजरने की बन्याद पर कोई चीज़ को जायज या ना जायज नहीं किया जा सकता है उसके इलावा भी benefit देखने पड़ेंगे तो हम भी तो वही कह रहे हैं जो आपने mask के बारे में कहा ना कि सिरिफ गिरा गुजर रहा है इस वज़े से मुझे इजाज़त नहीं होगी कि मैं खुले हूँ बलकि medical conditions और दूसरे benefit भी देखने पड़ेंगे तो हम भी यह ही बोल रहे हैं कि एक वरत पे गिरा गुजर रहा हैं लेकिन उसके साथ साथ क्योंकि दूसरे benefit हैं इस वज़े से इजाज़त देना चाहिए दूसरी शादी की हम यह बोलें अब benefit है कि नहीं हो एक अलग decision हो जाएगा लेकिन पहले आप ये आपके जो आपने जो एक बताया था कानूना की गिरा गुजरनी की बुन्याद पर किसी चीज से मना नहीं किया जा सकता है तो तो आपने खुछ तस्लीम कर लिया कि अगर गिरा भी गुजर रहा हो एक चीज लेकिन अगर उसके दूसरे फायदे हो तो उसकी जाज़त होनी चाहिए इसी चीजों पर मुझे जवाब देना है लेगे मुझे हसी आ रही है इन्हों ने ये कहा है जी शेक शाबान प्लीज बीच में ना बोले चले आप पहले हसले अपनी बात बात में हसले जी शुरू करें मैं आपको फिर से टाइमर आखे दे रहा हूँ जी स्टार्ट करें देखे इन्होंने कहा है कि अगर उसको गरा गुझर रही है इस बन्याद पर नहीं हो सकता मार्क्स एक्जामपल दे रहे हैं तो मैं तो ये कह रहा हूँ कि उस इन्सान को अगर आपको मास्क पर गुझर रहा है तो क्या यह गरा मास्क पर गुजर रही है क्या आप पर गुजर रही है यह तो गरा आप पर गुजर रही है मास्क पर तो नहीं गुजर रही है लेकिन जो शादी आप कर रहे है उसका फाइदा तो आप उठा रहे है पर गरा भी भी के ओपर गुजर रही है दूसरे को तकली दे करके अपना फायदा हासिल करना ये इंसानियत के खिलाप है आपके मास्क पहनने से आपके मास्क को तकलीफ नहीं होगी आपको तकलीफ होगी उसके लिए और भी रास्ते हैं आप अपना काम किसी और से करा ले आप ओनलाइन काम कर ले बाहर ना जाए घर के किसी शक्स की म परोड़ी तो नहीं है कि मास्क पहन करके आपको बाहर भूनना है नहीं अगर आपको अपना काम करना है तो उसके लिए और तरीका कार हो सकते हैं और कुछ रास्तर त्यार किये जा सकते हैं लेकिन वो जो गरा गुजरेगी वो आपके पर गुजरेगी जना उस कंडिसन में आ आपकी दूसरी शादी करने से आपकी पहली बेबी को कोई फाइदा नहीं पहुच रहा है अगर इसको कोई फाइदा पहुच रहा था होता तो उखुद ही जज़द दे जे ज़दी और अगर वो जज़द दे दे जिए उस उस कंडिशन में तो मैंने कह दिया कि आपकी बसना तो ये तो बोल रहे ना कि फाइदा नुकसान देखा जाएगा तो हम भी तो वही बोल रहे हैं कि फाइदा नुकसान देखा जाएगा किस पे गिरा गुजर रहा है नहीं गुजर रहा है ये नहीं देखा जाएगा फाइदा नुकसान देखा जाएगा हम ये कह रहे ह को मास पेनना मुझ पर वाजीब करा दे वैसी दूसरी शादी का मामला है इनों ने जो खुद एक क्राइटेरिया बनाया था खुद उसको तोड़ दिया बोल कर कि ये फाइदा बार बार बोल रहे हैं ना अभी तक कि गिना बोल रहे था फाइदा भी बात आ गई ना तो हम भ फाइदा और नुकसान देखा जाएगा हम ये कह रहे हैं कि दूसरी शादी का फाइदा इतना जादा है कि एक आउड़त पर अगर गिरा गुजर रहा है तो उसको बरदाश करना चाहिए मैं समझता हूँ कि इतनी सी बात में आपको हमारी बात समझ में आ गई होगी और नुकसान देखेंगे ना कि ये देखेंगे कि उस महिला पर गरा गुजर रहा है या उसको ये पसंदा रही है तो यही तो चीज़ है जिसके हम खिलाफ है इसलाम की यही चीज हमको पसंद नहीं है कि वो एक औरत की खायश का एक औरत की चाहत का खयाल ना करते हुए सिर्फ फाइदे पर नजर रखता है इस वज़े से दूसरी शादी की जाज़ित देता है और आप मुझे साथ में आप ये भी बताईएगा अपनी बात में मज़ीद जोडते हुए कि क्या सिर्फ दिनी या दुनियावी फाइदा होने की कंडिशन पर ही दूसरी शादी की जा सकती है या अगर किसी मज़ की चाहत हो शादी करना दूसरी तो भी शादी जायज है इसलाम में तो अगर आप इसको कह देते हैं कि नहीं सिर्फ दुनियावी और दिनी फाइदे होने की नौयत में ही शादी दूसरी जायज है तो आपका जो पॉइंट है वह एक वैलिड पॉइंट बन जाएगा फाइदे का इत्माज से कि आप ने मुझे अब तक यह रेफरेंस नहीं पेश किया है कि अगर एक औरत की एक महिला की मर्जी ना हो तो आप निकाह नहीं कर सकते यह भी आपके परवाजिव है अगर इसी डिसकुर्शन में आप दे देंगे तो एक बहत्रिण डिसकुर्शन कंप्लिट डिसकुर्श भी नहीं है फाइदा और नुकसान भी देखा जाएगा पहले आप यह तसलीम कर लैजए है मेरे लिए फाइदा नुकसान उस महीला का ना हो लेकिन आपने फाइदा नुकसान की बात करी तो मजीद मैं अपना दिल खोलते हुए ये कह रहा हूं कि आप मुझे ये साबिट कर दें कि सिर्फ दीनी और दुनियावी फाइदे के एतमाद पर ही दूसरी शादी की जा सकती है एक मरत की फाइशाद के एतमाद पर नहीं आपके बात मैं कम्प्लीट मान लूँगा मैं कि जोन अगेन सिर्फ गिरा गुजरने की बुनियाद पर किसी को नाजायज नहीं करा दिया जा सकता है फाइदा नुकसान भी देखा जाएगा ये आपने तसलीम किया है जब आप मास्क वाली मिसाल को वजाहत कर रहते ना तब आपने तसलीम किया है कि सिर्फ गिड़ा गुजरना क्राइटेरिया नहीं हो सकता है किसी चीज़ को जायज या ना जायज बोलने का फाइदा नुकसान भी देखा जाएगा या आपने बोला है तो आप इसको तसलीम कर लीजी सिर्फ जो आपने बोला है मास के मसले में क्योंकि आपने इसमें जो है मेरा परसनल उपीनियन जानते हुए मुसे ये कहा था जब आपना परसनल उपीनियन दे मैंने उसके बाद देते हुए आगे की बात करी है इस वक और जब मास के आप बात कर रहे हैं उसमें मैंने आपको ये आर्गुमेंट डिया है कि जो तकलीफ है जो गरा गुजरने वाली चीज है वो मास्क को नहीं है आपको है अगर आपको गरा गुजर रही है और फिर आप शादी करना चाहे तो करें आपकी बीवी को गरा नहीं गुजर रही है तो आपको गरा गुजर रही है तो आपका अर्गुमेंट आपके आज क यही मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ यह आपकी तकलीव की बात नहीं हो रहे है. वो आप फिर से क्यों नहीं तसलीम कर रहें कि गिरां गुजरना वही आपने पहले शुरू में का था सिर्फ गिरां गुजरनी की वज़े से ही किसी चीज़ पर पाबंदी लगा जा सकती है फिर आपने जब मास्क वाली मिसाल में नहीं तो आपने बोला कि इसका ये फायदा गुजर रहा है इसकी बुनियाद पर किसी चीज़ को जायज ना जायज बोलने के लिए क्राइटेरिया का होना चाहिए बेसिक लोजिक वाली बात है जो लुक सुनने सबके समझ में आरी ये बात कि किसी चीज़ को ना जायज बोलने के लिए ग्राउंड क्या होना चाहिए बुन्याद क्या होनी चाहिए उसका बेस क्या होना चाहिए उसके अंदर फाइदा है या नुकसान है या उसके करने से किसी को गिना गुजर रहा है तो गिना गुजरना वो बेस होना चाहिए या फाइदा और नुकसान बेस होना चाहिए बहुत आसान सी बात में बोल रहा आप पुरा भाशनी देने लगते हैं आजान सा सवाल में कर रहा हूँ कि किसी चीज़ को जायज ना जायज करा देने के लिए सिर्फ गिरा गुजरना ही एक बेस होना चाहिए उसी बन्यात पर हम किसी चीज़ को जायज ना जायज बोलेंगे या उसका फाइदा नुकसान भी कि मैं उमीद करता हूं अपकी बारद है आप साफ साफ जवाब देंगे एक चीज फाइदा एंदर रेकिन कि इनलए इनको चार बार जवाब दे दिया है अगर यहां पर कोई अदल और इनसाफ वाला तो वो समझ लेगा कि हाम मैंने चारों बार इनको एक ही जवाब दिया है मैं फिर से आपको दे रहा हूँ सफराज साहब घजारिशह मेरी आपसे सुनिये मेरे वर्ड को फिर से एक बार सुनिये मेरे वर्ड को अराम से ध्यान और तवज्जों से सुनिए मैं कह रहा हूँ अगर औरत को घरा गुजर रहा है आपका शादी करना मेरे लिए ये हुच्जत है कि आपको दूसरा निकान नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे उसको तकलीफ पहुँच रही है और अगर फायदे और नुकसान की बात आप ला रहे हैं तो इसमें आपका फायदा नुकसान मेरे लिए हुच्जत नहीं है ना उस महीला के लिए हुच्जत है क्योंकि वो आपका फायदा है अगर उस महीला को उस शादी से कोई फायदा हो रहा है तो फिर ये हुज़त हो सकती है कि हाँ उसको फाइदा हो रहा है मेरे शादी करने से तो मैं शादी कर लूँ लेकिन उसको अगर फाइदा होगा उस निकाह से और उसकी जरुवत महसूस होगी तो वो आपको इजादत दे देगी और आपकी शादी बाई डिपोल्ट वैलिड हो जाएगी क्योंकि ये उसकी मरदी से है पर अगर उसको गरा गुजर रहा है वो इजादत नहीं दे रही शादी के लेकिन आपका फाइदा है फिर आप शादी करते हैं मैं इसको इल्लीगल मानता हूँ गलत मानता हूँ विदू में कहा था कि सिर्फ गिरां गुजरने की बुन्याद पर ही मना किया जा सकता है अब ये उसमें फाइदा और नुकसान वाली एक बात इन्होंने शामिल कर लिए फाइदा और नुकसान भी देखा जाएगा तो ठीक है फिर फाइदे नुकसान पर बात करते हैं हम कह ये ठीक है गिरां गुजर रहा है उस ऑरत पर लेकिन इस दूसरी वरत को तो फा 있나 है ऩको शोपर मिल रहा है घृत वह एक और ब्रॐव y मिल रही हैं तो थो लोगार फाइदा हैं और एक और पर थोड़ा सी गिरां गुजर रहा है तो हम यह कह रहे हैं कि इन दो लोगों के फायदे की विजए से, अब आपने तसलीम कर लिया कि फायदे की बुनियात पर किसी चीज़ को जायज बोल सकते हैं, तो यह second और अरत है, इसका फायदा यह है, कि इसको शोहर मिल रहा है, इसका फायदा है कि इसके पास दो बीबी आं गहीं हैं, तो दो लोगों का फायदा है तो एक औरत को पेगिरा गुजरना है तो शरीत ने काई कि जादा फाइदा है और उसका नुकसान कम है तो जिसमें जादा फाइदा होता है नुकसान कम होता है वो चीज जायस होनी चाहिए अभी मैं इस पे बहुत खुश हूँ कि आपने तसलीम कर लिया कि फाइदा देख कि आपने ये कहा कि मैंने तस्लीम कर लिया फाइदा हुज्जत है नहीं मेरे लिए फाइदा हुज्जत नहीं है सौ बार बता चुका हूं मैं आपको मेरे लिए फाइदा हुज्जत नहीं है जब वो फाइदा आपका हो वो फाइदा आपका उस दूसरी बीबी का फाइदा मे मैं फाइदे को वहाँ एड करूँगा जब वो फाइदा उस बीवी का हो क्योंकि वो इस कंडिशन में इजाज़त देगी मेरे लिए उसकी इजाज़त सुरू से मैं मैं यार बता रहा हूं मेरे लिए उस महिला की चाहत और उसकी इजाज़त इंपोर्टेंट है अगर वो बार रिपीट कर रहा हूं आपका फाइदा है दूसरे बीवी का फाइदा है दीन का फाइदा है दुनिया का फाइदा है भाड में जाए मेरे लिए उसको तकलीफ हो रही है इनसानियत के खिलाफ है मैं फिर कह रहा हूं फाइदा नुफसान मेरे लिए उसकी चाहत उसकी द दिलाजारी उसकी तकलीफ मेरे लिए हुज्जत है वो हो रही है तो आपकी दूसरी शादी को हम जाहिज नहीं मानते चाहिए आपका इसलाम अलाओ करता हो आपका फाइदा अलाओ करता हो या दुनिया की कोई भी वजब हाथ माई जजी ओड़ बेक एक मिनट का टाइमर रख यहां तक के तो बात हो गई अब मैं आपसे यह पूछता हूं कि दूसरी बीवी का फाइदा क्यों हुज्जत नहीं है पहली बीवी का फाइदा क्यों हुज्जत है अगर दूसरी बीवी का फाइदा हो रहा है उसको शोहर मिल गया और पहली बीवी पे सिरिफ थोड़ा सा गिना गुजर रहे हैं तो दूसरी बीवी तो औरत ही है न उसका फायदा हरे तो वह प्यूंगी उसके ब्यूअ कि आप Annoy को जो है बीवी बनाएंगे अभी तक वो आपके लिए गहर मैंने है अभी तक वो आपकी बीवी नहीं नहीं है तो इसका फाइदा नुकसान तब होगा वह बबीवी बन जाएगी उसके बीवी बनने से पहले जो मसला है उसके हम बाफ कर रहे हैं कि उसको इसको बीवी बने की नहीं पहली बीवी और दूसरी बीवी और थैं एक औरत का फाइदा है एक आउरत को थोड़ा सा नुकसान है। एक ओरत का फाइदा जादा है। दूसरी ओरत का नुकसान उतना बड़ा नहीं है। तो एक ओरत का जादा फाइदा देख करके एक दूसरी ओरत से कर का जा जाए तॉम थोला सा नुकसान बरदाश frustrating कर लो तो यह ठीच है जिसके अंदर सारे इंसानों का फायदा है तो ठीक है ये पहली थो और तो ऑरत है नँड़त का फायदा सोचना चाहीए इंसानियत की बात आव कर तो एक इंसान का फाइदा है ना इसमें जादा तो इंसानियत के हिसाब से भी तो बात सही है कि भाई ठीक के फिर तो इजाज़त होनी चाहिए वन मिनटा सब्सक्राइएगा देके आप ये कह रहे हैं कि दूसरी औरत का फाइदा है शायद आप बूल चुके हैं कि हमारा मौझू जो है आज का वो औरत नहीं है यहाँ पर आप दूसरी औरत के हुकोग पहले देखेंगे जो कि आप यह आपकी भी नहीं आपके लिए गयर यह कुर दे जा रहे हैं यह इतनी वाट आप मत कर किस तरिकेस लेते हैं मेरे तो पले नहीं पड़ रही है शायद लोगों के पले पड़ जाएंजे सुनने के बार जी घ्राइगقد है कि दूसरे इन का फायदा जाएगा कि तुम अभी जो तुमने अपनी खुद ही ये ग्राउंड दियाए ये बीसिक और ये बीसी आप ही ने बनाया है याacy ही का बेस》 पर हम कहIndli रहे हैं करले mitra dan click कि औरहर भार है और ड्सकांन नुकसान कम ए तो जो बड़ा वाइदा फायदा है मैं जना कम हो मयत弃 ले रही ंपर आपदायों को सब्सक्राइब जब देखा जाएगा जब यह बात जो है ना पूरे सामाजिक तौर पर अपलाई हो रही है अभी तो यह सिर्फ आपकी घर की बात चल रही है चार दिवारी के बीच की बात चल रही है यहाँ पर एक चीज़ आपको समझ नहीं होगी अगर आप इसी को तुज़त मानते हैं कि इंसानीत का फाइदा हो आप मुझे बता दी, आपकी दूसरी शादी करें लिए answer को क्या फाइदा हो रहा है मैं आपको पर अगर इंसानीत का फाइदा हो रहा है, तो क्या आप अपनी जौजा को मुहल्ले में एक-एक दिन करके भेज़ेंगी कि सब का फाइदा हो जाए एक साथ पर तो आपको येवी करना चाहिए अगर इन्सानित का फाइदा आप अब करना चाहते हैं अपनी जाज़ा को भीजिना चाहिए आपको लिगा सब के घर हो कि आप आपके बनाईवी बेस के हिसाब से सही सावित हो रही है इसकी नहीं दूस्री इसाल मैंने कहा कि δो और आरते हैं दोनों हिउमन हैं दोनों इंसान है एक औरत का फायदा हो रहा है कि इसको पुरा शोहर मिल जा रहे एक औरत को थोड़ा सा गिरा-गुजर रहे तो जि कि आपके बनाएवे बेस की बुन्याद पर मैं कह रहा हूं चलिए ओके मैं जवाद देश अफ्ता हूं दीजे सब जी स्टार्ट की आप बात कर रहे हैं ठीच मैं यूमेलिटी को मैंने बेस बनाया हूं यूमेलिटी को मैं तोड़ा सा रुखना चाहता हूं कि यह जो आउका आपको जिना शिए इस समझ में आएगा यह आता है जिसके पाद जवाब नहीं वच्टा है तो मुझे मसला नहीं है जिसके पादाब सब्सक्राइब करीए अच्छा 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 अगामिक डिसकुशन करी है अगर मेरें आपको सफ्यान साभ बुली लगी हो तो मैं जब वैजय के लिए चाहता हूं लेकिन मेरा जो मकसद था वो पता ही आपको जो मुझे क्या बुड़ा लगगा मुझे वी तॉन यहां जा रहा हूँ ना उसके बिलाजारीगा खेर उसके चाहत का फ्कान नगण ने इसला के लिए पर इनसानियत को इंप्लाई करने का अप्लाई करने का जो है मकस्द यही है कि एक एक इनसान को उसका हुकूप बराबर मिले तो उस पहली बीवी होने के तालुक से आपकी बीवी के उपर आपका हक है और आपकी बीवी का हक है अगर आप वो हक अपनी बीवी से ले करके या वो ह आप किसी और के साथ माटेंगे तो ये उस महिला के खिलाफ है उसके हुकूप के खिलाफ है जो कि इनसानियत के खिलाफ है मेरा मैयार यहां पर यही है जी मुझपर मेरी बीवी का हपी हख है मेरी सुसाइटी का भी हख है जो सुसाइटी में मैं रहता हूँ तो मेरी सुसाइटी में अगर किसी औरत को एक शोहर मिल जा रहा है न तो इस सुसाइटी की औरत की जरूरत भी पूरा करना मेरी जिम्मेदारी है तो मुझे पर मेरी सुसाइटी का भी हक है, मेरी बीवी का भी हक है और बीवी का हक ये नहीं है, बीवी का हक जो है वो मैं उसको आदा करूँगा बीवी का हक ये नहीं बनता है कि मैं एक और या दो या तीन या निकाह कर सकता हूं बीवी मुझे को इस से रोके तो एक मैं तो अप मेरे खाल से ये इस तरह अपना फुजूली डिसकेशन हो रही है मैंने अपना पॉइंट जो है ना वो सामने रख दिया है कि भाई दोनों औरतें हैं दोनों औरतें इनसान हैं एक इनसान का फायदा जादा हो रहा है एक इनसान का तोड़ा सा नुकसान हो रहा है तो जादा फायदे को देख करके किसी चीज़ को जायज या ना जायज करा दिया जाता है क्योंकि इसमें फायदा जादा है औरतों का इसलिए यह जायज है बस मैं अपनी बात रख चुका बोड़ी अभी और कोई मुझको बोलना नहीं आगे सके ठीके मैं मेरी फाइनल स्टेटमेंट देते वह यही कहता हूँ कि अभी जो आपने मेहरत है किया है आप कोई तरीके से फिर से इसलाम की कानून को फालो कर रहा है कि चाया उस महीला को जितना गरा हुदर है आप अपना फाइदा देखेंगे मैं आपको फिर से कह रहा हूँ कि अगर एक महीला का फाइदा नहीं है उसके अगर अजवाज है पहले से और इसको अच्छा मानते हैं, लेकिन मैं नहीं समझता कि ऐसा कोई भी तरीवा, ऐसा कोई भी रिवाज, जो कि किसी इनसान के हुकुक को छीन ले, उसके दिल आजारी करे, उसका दिल दुखाए, ऐसा एक भी कानून, ऐसे खाली के काइनात के तरब से हो सकता है, जिसने पूर मुझे बोलने हैं, ठीक है, मेरी बात तो जायद भाई हो गई, हमने शुरूर से ये बात रखी है, कि दूसरी शादी ओवर और इंसानियत के फाइदे के लिए हैं, बहुत सारी औरतें जो बेवा हैं, मुतलका हैं, जादा उमर की कुमारिया हैं, उनको शोहर नहीं मिल रहा इसलाम में एक सदा शादी की अजाज़त इसलिए है कि हर औरत के शोहर मिल जाएं, तो इसमें क्योंके ओवर और और इंसानियत का फाइदा है, इसलिए जायज है, और ये साहब ने जो जो क्राइटेरिया बनाया कि गिरा गुजरता है, तो गिरा गुजरना, अगर किसी ची सवाल आपने किया तो मैंने कैसे पहले टन ले लिए लेकिन आप डिस्पेशन में आज़े और आपने पहले बात रखी तो फिर में बोले मेरे शाल पर बंद किया जाए थे, अब कोई दूसरे मौका देंगा, इन्होंने कहा है कि असल में शादी करने का मतलब है, वो वहाँ पर अपने खौईशात को पूरी करना या अमरक के पास दो बीवी या चार बीवी होना नहीं, मक्सूद नहीं है, बिल्कि ये मक्सूद है कि जो मतलगा और जो बेवा है और जो बेसाहर है, उनको सहारा दिया जाए, तो मैंने सवाल इन से पहले किया था, जि जिसकी है या इसके खिलाब है, ये इसके खिलाब है, यहाँ पर आपके एसुलाम में जो है न, वो अडोपशन का कल्चर नहीं है, आप किसी को अडो नहीं कर सकते, आप वो एक मिनट का टाइम था ना जी फिनिश भी हो गई आप टॉपिक से भी बाहर जा रहे थे जी चली तो कुछ सेफराज भाई अभी और एक राउंड बात करना या हो गया बात करेंगे ना उनको करना पड़ेगा मैं आपसी पूछता हूं यह पूछ रहा हूं अब यह कुवारी नहीं है मान लोग इसी बेवा से अगर बेवा को सहारा देने के लिए कर रहे हैं और उसका फायदा हो रहे तब तो जायज है ना इतना तो मान रहे आप न अगर पहली बीवी की इजादत और उसकी चाहत उसके अंदर मौजूद है तो वरना वो इलोजिकल है लेकिन बेवा का फायदा हो रहा है ना भाई इसको बुरा लग रहा है लेकिन उस बेवा औरत को शोहर मिल गया ना जो पहले से लुक्सान हो रहा है ना यह टाइमर वाल जोर बेवा रणाव साहर मिल गया इसको थोड़ी सी तकलीफ पर यह बइवा परदाश कर लो तुमारी ब melon एक है बेवा उसको पुरा शोहर मिल गया मिल असे पहले से देख लेना चाहिए कि कोई और शोहर भी मौजूद है कि नहीं जिसकी पहले से कोई बीवी नहीं मिल रहा है तब कर सकते ही नहीं मिल रहा है और तो आप जो है से लगी पर बगए शोर के बैठी रहे कि मेरी बीवी नहीं मान रही है तो जितने लड़कों की तलाक होती है देबिनेटल उतने लड़कों की नड़की नहीं तनाक होती है। पूरे इंडिया का है और जेनरल बात है इसलिए सब क्मुनिटी की बात कर रहे हम लोग सिर्फ मुस्लिम की बात कर रहे हैं इसलिए मर्दों ये सिर्फ मुस्लिम की बात ही नहीं है ये जो फिगर आ रहे हैं अगर आप इसके साथ में ये भी मिला दे इसमें नाइटी परसेंट आपड़ा जो है वो मुस्लिम कमुनिटी आपको पता है टोटल मुस्लिम पॉपुलेशन कितनी है बीस करोर पकर लो तो य आप से अठा करोर या सिर्फ के करीब थी दोजा ग्यारा के सिर्फ की बात मिल गया तो मैं ये बोल रहा हूं कि इसको थोड़ा सा तकली बरदाश कर लेना चाहिए ना कि कम से कम उसको शोहर मिल गया है तो इसको दोबरा दोरा ले की जरूत नहीं है इसको नहीं शोहर मिल रहा है और मेरी वीवी जो है ना वो मान नहीं रहे तो मैं क्या करूँ उसको छोड़ दो ऐसे और वो बेवा और जाए लेकिन क्यूंकि में प्रस्टान की जिस तरी की आबादी है अगर आप लिए ने वीडिश तरी की आबादी है मैं नहीं समझता कि आप क्या समझते हैं यहां प्रस्टाली दुनिया जानती की बहुत सारी बेवा औरते जिनको शोहर नहीं मिल रहा है आपने भी देखाओगा जो से बहुत सारे कमारे लड़कों को भी बीवा नहीं मिल रही उनके पारे में पुश्चाना लिकिन एक सुरत हाल यह है कि आप बेवा ओरत है उसको शोहर नहीं मिल रही है तो मैं मैं यह पूछरू रहा है कि आपके जवाब नमीना तो ऐसे नहीं मिला को यह दो और बंद आ ब्लाया सकते हैं अभी मैंने कंडिशन क्या बोला एक बेवारत है या तो उससे मैं निकान कर लू या तो जिन्दगी पर पर चुनल को चाहिए तो बगयर शौर करने चाहिए ऊंफ हालाइए हैं ये आपया हंगी तू आ compelled रहे सादी हैinos इसे साहिए ये थू T रहे सब्सक्वार्ट काहिए नगा है लुए है हंगे तो कर सकते हैं कि नहीं तो फिर उस वक्त देखी जाएगी अभी तो वह आधा तो जैड बही ने जो इस टैटिलिक जो तो मानते ही नहीं है नहीं है तो हवाम में बात हो रहे हैं यह जो फिगर जोड़ दीजिए तो यह सब कैसे बिगर पुरूफ के बात हो रही है और अब जैड़न मुझे दिखा रही हैं तो दुसरी शादि की बात हो रही है सही है की गलत है मुस्लीम और काफिर तो इस नाम में बात हो रही है कि और अल बात हो रही है बताए मुझे और उल तो तो कोई आलाऊ ही करता है दूसरी शादी सही है अगलत है इसलाम में दूसरी शादी करना जाइज ना जाइज आवर ओल नहीं है इसलाम के क्योंकि ऑवर ओल्ड मथब जो है वह अनाव कोिने करते प्वालिघमी को सिर्स श्रेंड है की च्टाइब करता है टॉपिक है कि किष्टुकम ना जाया और थे पूपिक है् ुआपको Hampshire को मैं क्योंकि मैंने कह दिया आपको ुकि सिस्लाम सुर्प करता है तो आप मुझे दिखा दे किसी स्कृप्चर से जुडाइज्म के बिशे रिखा हुआ है और अन्सानियत के फायदे बेहें हैं दूसरी शादी हम यह कहरें ऑप यह कहरें कि इतना भी फायदा हो लेकिन क्यूंकि इस आरट को गिना गुजरता है तो नहीं करना चाहिए हम कह रहे हैं कि इस आउरत को गिना गुजरता है गर्चे लिकिन फाइदा क्यूंके जादा है तो इसको बरदाश्ट करना चाहिए बस हमारे और आपके सब्सक्राइब करें के बाकी मजभबों में इसलाम की तरह बाकी धर्मों में बाकी मजभब की नहीं कर सकते और हम दूसरे मजभब वालों को भी दाओ देतें कि आप अपने भी अलाओ किए लेकिन अगर आप मरने लगेंगे तो आपको पानी पिला देंगे ना नहीं पिलाएंगे आप मरते में मार जरूर देंगे क्योंकि मन शब्बा नभी युक्त अलूब और अगर मन बद्दला देंगे अब व्रत को जलाया जा रहा है ना तो प्लस्तिक पूसल्मान और्तों को जहास के लिए नहीं जलाया जा रहा हर मजभब की लड़गियों को जहास के लिए जलाया पेट में नहीं मार रहे हैं इस लाम के कानून में हर मजभ के मानने वालों के लिए इजाज़त होनी चाहिए क्योंकि जो प्राबलम है दूसरी शादी नहीं होनी की वज़े से वह हर मजभ की लोग फेस कर रहे हैं तो क्योंकि हर मजभ की लोग फेस कर रहे हैं तो हर मजभ में इजाज़त होनी चाहिए क्योंकि जहाज़ का मसला लड़कियों को पैट में कतल कर देने का मसला सीब मुसल्मानों के साथ नहीं है मुसल्मानों से जादा हिंदूओं के साथ है तो हम ये कह रहे हैं इसलाम का मसला ही नहीं ये सोसाइटी का मसला है ये जादा शादियों का रिवाज होगा जैस की प्रता खतम होगी तर्कियों को जलाया नहीं जाएगा अब भाग रहे हैं कभी आप भीछ में वापस लाजे। बढ़ी आप भीछ में इस अब भीछ में नहीं क Madonna करते की प्रता है अर्प देगाहिए। वापस जोब करते तो आपिस पर BAR relief की नहीं करता है तो फिर आप उसका उसका रिकॉर्ड दिखाए ना मुझे इसलाम का मुझे आप सिर्फ मुस्लिम रिकॉर्ड दिखाए तब बात हो सब्सक्राइब कि इसलाम ने जो कहा है उसका फायदा है कि वहां पर आद्मी शादियां कर लेते हैं जहां जहां पर मुसल्मान शादी करते हैं वहां उर्तों को पेड़ में गतल लिए वहां जैसकी प्रता नहीं है सब्सक्राइब करते हैं इसको नहीं कुबूल करेगी तो तुम बोले मुसलमानों को विसाल दिखा दूसरी शादी में बता रहे हैं मुसलमानों साथी अर्य मुसल्माने अच्छादी करते हैं जहाज नहीं होता है अब बता रहे हैं तो आप राम मंदीर कहां चले जा रहे हो मुसल्मान मुद्दा नहीं है ना आपका मुद्दा है यहां पर मुद्दा दूसरी शादी का रिवाज होगा तो जहाज नहीं होगा यह हमारा दावा है उसका फाइदा है हम करते हैं इसलिए आपको गिरा घुज़र घुज़र में दो मैं तो बेसिक अपने टॉपिक पर बात कर रहा हूं तुम कहा राम मंदीर और कंसर्ट चाहरे हो अब अगर इसमें इस दिसक्शन में अगर आप दोरी यानि के दहश को लेही आई हैं और आप इसके लिए मुद्धा बना रहे हैं तो इसमें मेरा जवाद सुन लें अगर आप परसनली मेरा उपिनियन जानना चाहें तो मैं खुद बजाते खुद दहश की जो परता है उसके खिलाब हूँ उसको कंडम करता हूँ और मैं यह कहता हूँ यह माशरे से खतम होनी चाहिए यहां मैं आ आपको दहज लेना जरूरी है तो लिहादा जो यह काम कर रहे हैं वो उनका अपना इंडिविजल काम है मजभ इसको नहीं कहता तो आप नहीं ला सकते उसको हम बात यहां मजभी के तौर पर कर रहे हैं हम यहां बात इंडिविजल एक्ट पर नहीं कर रहे हैं तो आपका य एक एक शादी पर इक्तिफा करेगा तो बहुत सारी लड़कियां ऐसी बच जाती हैं जिनको शोहर नहीं मिलता तो अब क्योंके लड़कियां जादा हैं और शादी के लिए मर्द कम है तो उसका उसका इस एक रिवाज ये बन जाता है कि भाई सप्लाई जादा हो गई है निम तो ये जो जहेज की प्रथा है ये प्रथा डायरेक्ट जुड़ी हुई है पॉली गेमी से जब मर्द एक से जादा शादियां करने लगेगा तो इतनी जादा लड़कियां नहीं बचेंगी कि उनका निकाह नहीं हो रहा है उनको शादी कराने के लिए जहेज की वैलू होगी तो जो लड़कियों को पेट में कतल कर दिया जा रहा है बाहर अबॉर्शन सेंटर के बाहर बोड लगा हुआ होता है पांच हजार खर्चा करो पांच लाग बचाओ यानि पांच हजार में बच्ची को सोनोग्राफी करके माँ डालो गर लड़की पेट में तो तो थोड़ा सा सब्र कर लो तो इतने सारे फाइदों पर दिखाएं आप उसको जवाब के सको अब आप ले जो बड़ी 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 बाद बदेची को मैं तो इसको अच्छी को होगा कि आपने मुझे अच्छी लगी मुझे आपने ये कहा है कि दिसक्शन का एक टाइम फिच दस मिनट और जी मेरे ख्याल से ऐसा करते हैं अभी ट्रेन अल्रेडी चुट चुकि ये सारी बारा की ट्रेन थी मेरी जी जी चले मैं लास्ट बात तर्से निकलता हूँ पूरी दुनिया के ओपर लागू नाफिज नहीं कर सकते क्योंकि बाकी जो मजाहिब है बाकी जो धरम है उनके जो बिलीफ है उसके एक पूलोगमी जो है वो अलाव नहीं है ना तो Constitution में अलाव है दूसरे मजाहिब वालों के लिए और ना ही उनके अपने scripture में तो इस वो जैसे आप उसको implement नहीं कर सकते हैं अगर आप इसको implement कर सकते हैं तो सिर्फ आप इसलामियों पर implement कर सकते हैं और जैसा कि जैसा कि जैद साब ने खुद ये बात कुबूल की है कि यहां पर तादाद जो है वो कसीर तादाद नहीं है मुसल्मानों की हिंदुस्तान के अंदर तो अगर आप इसको सिर्फ मुसल्मानों में implement भी करते हैं तो यह रेशू जो है वो खतम नहीं होगा जिस पर आपको एतराज है क्योंकि यह रेशू तब खतम होगा जब पू पूरे हिंदुसानों पूरी दुनिया में implement करना चाहते हैं ताकि यह चीज खतम हो तो तो आपकी बात मुझे वाजीब लगेगी क्या आप करना चाहते हैं तो फिर एक अलग बात है अगर नहीं कर सकते हैं सिर्फ मुसल्मानों पर ही आप इसको apply रखना चाहते हैं शरिया क इसलाम में जायज है और रोज जो है महीलाओं को तलाग इसलाम के अंदर होती है हिंदुइजम की जो तलाग है डाइवोर्स है उसका comparison करके देख लिए आप मुसलिम के मुताफिक उनकी जनसंग क्या पॉपलेशन के आप यानि कि 30 क्रोड़ आप मुसल्मान को लें और उनक अभी आपने तस्लीम कर लिया है अब वो उसको नाफिस कैसे करना है उसका इंप्लिमेंट कैसे होना चाहिए हम यह बोल भी नहीं है कि इंप्लिमेंट होई जाएगा सब करी लेंगे हमारा तो बेसिक मुद्धा था कि हमको फाइदा साबित करना है कि इसलाम ने जो यह रख रहेंगे हां तैंक यू सो मच जी जी मैं बहुत बहुत शुक्र गुजार हूँ आपका हजैर्ड पटेल साब और बाकी सब पैनलिस्ट का भी और सरफराज साब अगर मेरी किसी बात से आपका दिलाजारी हुई हो आपका तखलीफ हुई हो तो आप मेरे भाई हैं मेरे महतर अगर मेरे किसी बात से तकलीफ हुई हो जी आप भी कोई चीज का गुरा मत पानीगा जी हम लोग एक अच्छा हेल्डी डिसक्शन कर रहे थे हैं तैंक यू समच्छा जी कि ट्रांसफर आफ नॉलेज होना चाहिए जो मेरे खयालात है वो आप तक जाए और आपके जो खया कभी भी छिपाने वाला इंसान नहीं है और इसको आम तोर पर खुले तोर पर बयान करता हूँ आपके लॉजिक और आपके जो आर्गिमेंट्स होते हैं मैं उनका कायल हूँ और आप बहुत बहतरीन तरीके से अपनी बात को रखते हैं बड़ी ही महबद और आजिदाना त कि यह भी एक महतरीन डिसकुशन किया जा सकता है बहुत बहुत शुक्रिया आप सबीका शुक्रिया जी थैंक यू सो मच जी शुक्रिया